नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी डी इंडिया निउस नेताओं के दल बदलने का सिलसिला भी जारी है इन सब के साथ नेताओं की बयान बाजी और गुड़ बाजी भी अब सामने आने लगी है ग्रह मंत्री अमिशान या शनिवार को कहराना में यहां से 2014 में पलायन करने वाले परिवारों से मिलने पहुचे वही 2017 में योगी अधितनाद की सरकार बनने के बाद ये परिवार वापिस कहराना लौट आये हैं आपको बता दें मीडिया से बात करते हुए अमिशान ने कहा की आज पश्टिमी यूपी के कहराना से भारतिय जनता का परचा बाट कर यहां से प्रत्याशी मरगंका सिंग के लिए वोट मांग रहा हूँ कहराना में आज का महौल देखकर मुझे बड़ी शान्ती मिलती है पूरे परदेश प्रें विकास की एक नई लहर दिखाई दे रही है मोधी जी ने जो सारी योजनाई भेजी हैं उसे योगी जी ने नीचे तक लागू किया है पहले के राना में लोग पलायन करते थे आज लोगोंने कहा कि योगी सरकार की वजह से हमें पलायन करने वाले लोग खुद पलायन कर गए हैं आज में पलायन करने वाले मित्तल परिवार के साथ बैठा था उन्होंने कहा कि अब हमें कोई भे नहीं है वहीं आपको बदा दे भाशपक है पार्टी का कहना है कि वो कम से कम 51 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी वहीं पार्टी अध्यक्ष ललन सिंग ने शनिवार को इसका एलान किया था इस दोरान उनोंने कहा कि गटबंदन नहीं होने पर अपनी ही पार्टी के नेता और मोधि सरकार में मंत्री आर्सिपी सिंग को भी आड़े हाथ लिया है झाल